उस Tweet के बारे में कहूँगी जिसमें आपने प्रधानमंत्री जी और होम मिनिस्टर को धन्यवाद किया कि मेरे जन्मदिन वाले दिन ही आपने छापे मारे हैं।
अभी तक के 200 से अधिक छापे पड़ चुके हैं हमारे ED, IT, DRI पूरे छत्तीसगढ़ में। और पिछले दिनों कांग्रेस का राष्ट्रीय महाधिवेशन भी छत्तीसगढ़ में हुआ था। उस समय जो लोग व्यवस्था से जुड़े थे उन्हीं के घरों में छापा डाले। कुछ घर में तो बिना ई सी I R number के उन्होंने हमारे कार्यकर्ताओं का छापा डाला, क्योंकि उनको बाधित करना था महाधिवेशन को। इसमें भी वो लोग जो अभी मेरे जन्मदिन के दिन बहुत सारे कार्यक्रम हुए, तो जो लोग उसको ऑर्गेनाइज कर रहे थे उसके घर में जाकर बैठ गए ED वाले। मुझे पता भी चला कि आप लोग छापा डालने वाले हैं, तो आज करेंगे क्या? तो बोले आज नहीं, कल तेईस तारीख है, कल करेंगे। तो ये सूचना भी थी, तो मैंने कहा भाई ठीक है, तो प्रधानमंत्री जी को धन्यवाद दिया कि आपने बढ़िया गिफ्ट दिया मुझे।
तो ये सार्कास्टिक Tweet था कि या आप असल में ये मानते हैं कि क्योंकि आपका जन्मदिन था इसीलिए छापे मारे गए थे उसी दिन?
वो पहले भी कर सकते थे, बाद में कर सकते थे, रेगुलर कर रहे हैं, उसमें कहाँ रोक कहाँ है, कोई रोक भी नहीं सकते। हम तो स्वागत ही करेंगे, आइए हमारे यहाँ कार्रवाई करिए, क्या दिक्कत है। लेकिन आपने चुना कि वो कार्यक्रम विफल हो जाए और उन्हीं के घर में मनीष बंछोरे, आशीष वर्मा है, इनके इन कार्यकर्ताओं के हमारे विनोद वर्मा जी मेरे राजनीतिक सलाहकार हैं, उसके घर में मारे गए, क्योंकि सब व्यवस्था देख रहे थे लोग। मतलब कुछ लोग सेडिस्ट होते हैं, परपीड़क, तो दूसरे पीड़ा देने में उनको आनंद मिलता है।
आपका इशारा किसकी तरफ है?
जो केंद्र में सरकार बैठी उसी को इशारा करेंगे भाई, और किसे पीड़ा मिल रही है हमको। वो लोग ऐसे दिन चयन करते हैं जिससे जो हम लोग हम लोगों का जो कार्यक्रम हो ध्वस्त हो जाए।
आपने ये भी कहा कि छापेमारी जो आपके यहाँ हो रही है ये इसलिए हो रही है क्योंकि पाटन में वो जीत नहीं सकते, जहाँ पर उन्होंने दुर्ग के सांसद और आपके जो भतीजे हैं विजय Baghel, उन्हें खड़ा किया है।
बिल्कुल सही बात है, क्योंकि कई दौर के बैठक उन्होंने की, किसको लड़ाना है किसको लड़ाना है, अंत में फिर उसे तय किया गया। लेकिन अभी तक हम लोग समझते रहे कि विजय Baghel ही प्रतिद्वंदी होगा, लेकिन तेईस तारीख की घटना के बाद पता चला कि असली जो प्रतिद्वंदी है वो ED और IT है। चुनाव पाटन में वही लोग लड़ेंगे, क्योंकि पाटन के छोटे-छोटे कार्यकर्ताओं के यहाँ उसके यहाँ छापा डाल रहे हैं। इसका मतलब ये है कि आने वाले समय में मैंने कार्यकर्ताओं से कहा, इस समय जो लड़ाई है वो केवल भारतीय जनता पार्टी या उसके प्रत्याशी से नहीं, बल्कि ED और IT से भी होगी, उसके लिए भी तैयार रहें।
हर राज्य में ये बात चल रही है कि इनकम टैक्स और एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट, ये दो जो हैं ये प्रतिद्वंदी हैं हमारे।
लेकिन अब क्या है कि शुरू शुरू में कोई भी जब घटना घटती है तो उसका प्रभाव पड़ता है। जब प्रथम लहर आया था कोरोना का तो सब लोग डरे थे, सहमे थे, लेकिन दूसरे लहर में ज़्यादा मौतें हुई, लेकिन डर कम था, कम हो गया था।
कोविड से भी ज़्यादा डर है ED का।
अरे तो भाई ऐसा है कि वो जान ले लेती है, ये राजनीति ख़त्म कर देती है।